Hi everyone, very very good afternoon. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, सामान्य हिंदी की स्पेशल क्लास में आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे हिंदी लैंग्वेज का प्रैक्टिस सेट पूरे 50 प्रश्नों को हम लोग इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप लोग 50 में से 20 से 22 प्रश्न सही कर लेते हैं तो आपकी हिंदी लैंग्वेज की तैयारी बहुत अच्छी है। तो चलिए भाई, सभी को गुड आफ्टरनून, क्लास को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सब लोग देख सकते हैं, तो टाइम से आप लोग डेली क्लास को देख लिया करें, ठीक है। और ये 160 वाला Crash course अगर अभी तक आप लोग परचेज नहीं किए हो तो परचेज कर सकते हैं। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया हूँ। इस Crash course में यानी कि पीडीएफ में सभी सब्जेक्ट के topic wise question and 10 year के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाएंगे। तो हज़ारों स्टूडेंट परचेज कर चुके हैं, तो आप लोग भी परचेज कर सकते हैं। अगर आप लोग कम समय में अपनी जो है सरकारी सीट की तैयारी कंफर्म करना चाहते हैं तो ये Crash course बहुत ही हेल्प करेगा आपकी तैयारी में, ठीक है। तो परचेज कर सकते हैं। चलिए भाई, सभी को गुड आफ्टरनून। वीडियो को शेयर कर दो ताकि सभी बच्चे आ जाएं। गुड आफ्टरनून सभी को, वीडियो को लाइक कर दो। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, भाषा की सबसे छोटी इकाई है। बताइए सब लोग, भाषा की सबसे छोटी इकाई है। बताएंगे सब लोग, भाषा की सबसे छोटी इकाई है शब्द या स्वर या व्यंजन या वर्ण। तो भाषा की जो सबसे छोटी इकाई है वो है वर्ण, ठीक है ना, ध्यान रखना। 51 का आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये ज्ञा वर्ण जो है किन वर्णों के संयोग से बना है? Very very most important question है, ज्ञा वर्ण किन वर्णों के संयोग से बना है? फटाफट आंसर करेंगे भाई। और जितने भी लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कर लेंगे, इस चैनल से आपको जो है निश्चित ही मदद मिलेगी। तो देखिए, ज्ञा वर्ण जो आपका जो बना है ये जो है जा धन इया से मिलकर बना है। किससे? जा धन इया से मिलकर बना है, ठीक है ना। तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा? ये वाला, ठीक है ना। अब ये चार संयुक्त व्यंजन होते हैं, एक तो आपका ज्ञा हो गया, ठीक है, इसको मैंने बता दिया कि ये जा धन इया से मिलकर बना है, ठीक है। अब एक आपका हो गया छा, ये भी बहुत पूछा जाता है। छा जो है आपका का धन सा से मिलकर बना है, ठीक है। उसके बाद आपका जो है त्रा, त्रा किससे किससे मिलकर बना है? ये ता और रा से मिलकर बना है, ठीक है। और बचा आपका स्रा, स्रा आपका बचा, ये किससे मिलकर बना है? ये आपका जो है सा धन रा से मिलकर बना है। तो ये चारों संयुक्त व्यंजन हैं, इनको आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, किन किन वर्णों से ये बना है, श्रा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, अधोलिखित में संयुक्त व्यंजन कौन सा है? बताएं। चार संयुक्त अभी मैंने आपको बताया था ना, कौन कौन से बताइए संयुक्त व्यंजन कौन सा है इसमें? 53 का जवाब देने का प्रयास करेंगे।
तो चार संयुक्त व्यंजन है आपके छा, त्रा, ज्ञा, स्रा, तो इसमें ज्ञा है तो आपका यही आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन स्वर नहीं है, बताइए कौन स्वर नहीं है इसमें। बहुत अच्छे, सभी को गुड आफ्टरनून भाई, सभी को गुड आफ्टरनून। स्वरों की संख्या होती है ग्यारह, कितनी होती है? ग्यारह होती है। छोटा आ, बड़ा आ, छोटी ई, बड़ी ई, छोटा ऊ, बड़ा ऊ, ऋषि, ए, ऐ, ओ, औ। स्वर इसमें कौन सा नहीं, बताइए सब लोग। 54 को जवाब दीजिए। तो ये है, ये है, ये है, ये आपका नहीं है स्वर, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। फटाफट शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। इसमें किस शब्द की वर्तनी शुद्ध है? इसमें दीर्घायु शब्द लिखा हुआ है, तो दीर्घायु को शुद्ध शब्द कौन सा है ये आपको बताना है। ये वाला आपका बिल्कुल सही है, ठीक है ना, दीर्घायु। चलिए शुद्ध वर्तनी वाले का चयन कीजिए, इसमें भी बताइए शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। 56 का जवाब देने का प्रयास करेंगे सब लोग। तो इसमें आपका ये उज्जवल सही है, ठीक है। चलिए, अगर शुद्ध अशुद्ध वाली मेरी क्लास नहीं देखें तो जाके देख लेना, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं बाहर आएंगे। और शुभा वाली क्लास अगर आप लोग नहीं देखे हैं तो देख लेना, ठीक है। आज जो पॉलिटी की क्लास हुई है बहुत ही ज़बरदस्त क्लास हुई है। चलिए इसमें भी शुद्ध वर्तनी का चयन करना है आपको, इसमें फटाफट आंसर करेंगे। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए सब लोग, और वीडियो को लाइक कर दो, बहुत ही कम लाइक है अभी वीडियो में, फटाफट लाइक करो और शेयर करो ताकि और सारे बच्चे ज्वाइन हो सकें। शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए इसमें, तो ये वाला आपका शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, ठीक है ना। चलिए बाकी सब आपके अशुद्ध हैं। किस क्रमांक में अंतःस्थ व्यंजन है बताएंगे सब लोग, अंतःस्थ व्यंजन कौन कौन से हैं? तो देखिए अंतःस्थ व्यंजन आपके जो होते हैं वो होते हैं चार, या होता है, वा होता है, रा होता है और ला होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे या वा है तो आपका यही बी वाला सही हो जाएगा। अगर उष्म व्यंजन पूछे तो तीनों सा हो जाएंगे आपके, ठीक है ना, तीनों शा हो जाएंगे, और हाँ ये आपके उष्म व्यंजन होते हैं। स्पर्श व्यंजन पूछे तो कितने होते हैं? पच्चीस होते हैं, ठीक है ना। का वर्ग से पा वर्ग तक के सभी जो आपके व्यंजन होते हैं वो क्या होते हैं? स्पर्श व्यंजन होते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, इसमें आपका बी वाला करेक्ट हो गया था, ठीक है। किस वाक्य में अनिश्चित वाचक संख्या, सॉरी अनिश्चित वाचक सर्वनाम पूछा जा रहा है यहाँ पे, बताइए किस वाक्य में अनिश्चयवाचक सर्वनाम है? तो देखिए जिस भी वाक्य में कुछ देखने को मिल जाए तो वो आपका अनिश्चयवाचक होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। कोई दिख जाए, कुछ दिख जाए तो आपका अनिश्चयवाचक होता है। झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था, में कौन सा कारक है? कारण कारक, कर्म कारक, संबंध कारक या अधिकरण कारक। देखिए जितने भी कारक हैं सबके चिन्ह आप लोग याद रखिएगा, इनसे प्रश्न आना ही आना है, ठीक है ना। और कई बार मैं अपनी क्लास में ये सारे क्वेश्चन करवा चुका हूँ, तो इनको प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अगर आपके गलत हो रहे हैं तो आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। बताइए फटाफट इसमें झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था, में कौन सा कारक है? फटाफट आंसर करें भाई। सभी को गुड आफ्टरनून। वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो सब लोग।
और भी क्लासेस अगर आप लोगों को देखनी है तो आप लोग प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको सभी सब्जेक्ट की topic wise class and practice set class and previous year की पेपर्स की जो है आपको वीडियोस भी आपको मिल जाएंगी। फटाफट आंसर करें। झगड़ा मेरे और उसके मध्य में था, में कौन सा कारक है? तो इसमें देखिए आपका जो कारक हो जाएगा वो कौन सा कारक हो जाएगा? अधिकरण, अधिकरण कारक हो जाएगा, ठीक है ना, याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है ना। जैसे कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से, जहाँ पे अलगाव की बात हो तो वहाँ पे अपादान कारक होता है। और संबंध का क्या होता है विभक्ति चिन्ह? का, की, के, रा, रे, रे, रे। अधिकरण का में, अधिकरण का क्या होता है विभक्ति चिन्ह? में हो गया और पे हो गया और पर हो गया, ठीक है ना। तो यहाँ पे में था तो आपका अधिकरण कारक हो जाएगा, ठीक है। चलिए, किस समास में तत्पुरुष समास है बताएं। समास की भी क्लास ले चुका हूं तो नहीं देखें तो जाके देख लीजिएगा। बताइए किस समास, किस समास में तत्पुरुष समास है, शब्द बोल सकते हैं। ग्रहाग्रत में आपका जो है तत्पुरुष समास है, पंचवटी में द्विगु समास हो जाएगा, ठीक है। चलिए, किस शब्द में बहुव्रीहि समास है बताइए। 62 को जवाब दीजिए, किस शब्द में बहुव्रीहि समास है? तो मेघनाद में आपका जो है बहुव्रीहि समास है, ठीक है। बहुत अच्छे, वीडियो को लाइक कर दो सभी लोग। नास्तिक में कौन सा समास है बताइए, नास्तिक में कौन सा समास है? 63 का जवाब दीजिए सब लोग। नास्तिक में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास आपका हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए, किस वाक्य में संबंध वाचक सर्वनामिक विशेषण है बताइए सब लोग। किस वाक्य में संबंधवाचक सर्वनामिक विशेषण है? 64 का जवाब दीजिए। तो इस क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, बहुत ही नॉर्मल है इसलिए आप लोगों से पूछा हूं। किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है बताइए, किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? 65 का जवाब दीजिए। किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है? रजनी ने गीत गाया, मोहन पानी पी रहा है, ठोंठ खड़ा है, हम सिनेमा देखते हैं। तो ये ठोंठ खड़ा है, ये आपका अकर्मक क्रिया है इस वाक्य में, ठीक है। चलिए, किस शब्द में सम उपसर्ग लगा है बताइए, वह कौन सा शब्द है जिसमें सम उपसर्ग लगा है? तो मात्र यही एक शब्द है संहार, ये इसमें आपका जो है सम उपसर्ग लगा है, ठीक है ना। 66 का सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए, इसमें आपको जो है बताना है यहाँ पे खाली स्थान पे क्या आएगा कि मित्र के चुनाव की डॉट डॉट पर जीवन की सफलता निर्भर करती है, औपचारिकता पर जीवन की सफलता निर्भर करती है, या उपयुक्तता पर, या उपयोगिता पर, या सार्थकता पर। बताइए 67 का जवाब दीजिए सब लोग।
सभी को गुड आफ्टरनून, जितने भी लोग लेट में क्लास में ज्वाइन हुए हैं और डेली टाइम से आप लोग क्लास को देखा करें, ठीक है ना। चलिए, मित्र के चुनाव की जो है ध्यान रखना, सार्थकता पर जीवन की सफलता निर्भर करती है, सार्थकता पर, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका डी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान में भेदभाव के लिए कोई क्या नहीं है, स्थान नहीं है, या अवसर नहीं है, या विधान नहीं है, या रुझान नहीं है। बताइए क्या नहीं है भारतीय संविधान में भेदभाव के लिए कोई? तो भारतीय संविधान में भेदभाव के लिए कोई क्या नहीं है, स्थान नहीं है, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। अगला प्रश्न, अपने कथन की सत्यता पर क्या कीजिए, प्रकट कीजिए, सिद्ध कीजिए, प्रमाणित कीजिए या व्यक्त कीजिए। बताइए अपने कथन की सत्यता पर क्या कीजिए? तो अपने कथन की सत्यता पर जो है ध्यान रखना प्रमाणित कीजिए, यहाँ पे प्रमाणित आपका आ जाएगा, ठीक है। चलिए, उत धन हार के योग से कौन सा शब्द बनेगा? उत धन हार के योग से कौन सा शब्द बनेगा? उद्धार बनेगा, ठीक है ना। उद्धार का जो संधि विच्छेद होगा वो उत धन हार ही होगा, ठीक है। चलिए, द्रंगचल का संधि विच्छेद क्या होगा? द्रंगचल का संधि विच्छेद क्या होगा बताएं सब लोग, 71 का जवाब दीजिए। द्रंगचल का संधि विच्छेद क्या होगा? ये हो जाएगा 71 का सी वाला, द्रक धन अंचल, ठीक है, बहुत अच्छे। चलिए, इसमें बताना है कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है, कौन सा स्त्रीलिंग शब्द है? मंत्रणी आपका जो है स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है ना। चलिए, भाववाचक संज्ञा बताएं इसमें, भाववाचक संज्ञा। तो बचपन इसमें आपका जो है भाववाचक संज्ञा, ठीक है ना। नदी जैसे जातिवाचक संज्ञा हो गया, ठीक है। चलिए, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को कहते हैं क्या? Very very most important question आपके एग्जाम के लिए। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को कहते हैं क्या? संधि। चलिए, कल आपकी संधि की क्लास करवा दूंगा, ठीक है ना। चलिए, बहुत ही अच्छे, 74 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। संधि के प्रकार होते हैं कितने? संधि के प्रकार होते हैं कितने? तीन प्रकार होते हैं, ठीक है ना। चलिए, बहुत अच्छे। राकेश का सही संधि विच्छेद क्या होगा? राकेश का सही संधि विच्छेद क्या होगा बताएं सब लोग। राकेश का सही संधि विच्छेद क्या होगा? राका धन ईस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राका धन ईस हो जाएगा। चलिए, आ धन ई बराबर ए स्वर संधि के किस भेद को व्यक्त करता है? बताइए, 77 का जवाब दीजिए। आ धन ई बराबर ए स्वर संधि के किस भेद को व्यक्त करता है? गुण संधि के भेद को व्यक्त करता है, ठीक है ना। चलिए, बहुत अच्छे। प्रत्युत्तर का सही संधि विच्छेद क्या है? प्रत्युत्तर का सही संधि विच्छेद क्या है?
ये हो जाएगा प्रतिधन उत्तर हो जाएगा, ठीक है ना। बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा शब्द बहुव्रीहि समास का सही उदाहरण है? बताएंगे सब लोग कौन सा शब्द जो है बहुव्रीहि समास का सही उदाहरण है इसमें। तो ये पंचानन आपका जो है बहुव्रीहि समास का सही उदाहरण है, ठीक है ना। चलिए, शब्द रचना के आधार पर अधोलिखित में योग रूढ़ शब्द का चयन कीजिए। बताइए इसमें योग रूढ़ शब्द कौन सा है? सभी लोग आंसर करेंगे, योग रूढ़ शब्द का चयन करेंगे इसमें जलज आपका योग रूढ़ शब्द है, ठीक है ना। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द इसमें देशज नहीं है? बताएंगे देशज शब्द नहीं है कौन सा इसमें? पुष्कर नहीं है, ठीक है। चलिए, रूढ़ शब्द कौन सा नहीं है इसमें? रूढ़ शब्द कौन सा नहीं है? इस क्वेश्चन का भी जवाब आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चारपाई पर भाई साहब बैठे हैं, इस वाक्य में चारपाई किस कारक में है? चारपाई, तो यहाँ पे पर है ना, पर तो अधिकरण कारक हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए, कवि का स्त्रीलिंग क्या होता है बताइए? कवि का स्त्रीलिंग क्या होता है? ऑप्शन देखिए, कवि का स्त्रीलिंग क्या होता है? 84 का जवाब दीजिए। कवयित्री हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत अच्छे। लिंग की दृष्टि से दही शब्द है, यानी कि दही में लिंग आपको बताना है कौन सा लिंग है। फटाफट आंसर करेंगे। कुछ भी डाउट्स है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और बाकी डेली क्लास देखना है। 8 जून को आपका एडमिट कार्ड आएगा एंड 15 को आपका एग्जाम है। डेली तैयारी करते रहें ऐसी ही। फटाफट बताइए दही में लिंग कौन सा है। और जितनी भी हमारी टॉपिक वाइज की क्लास हुई है उन क्लास को छोड़ना मत, एक भी क्लास ना छूटनी चाहिए। पुल्लिंग शब्द, वेरी गुड, बहुत सारे बच्चे यहाँ पे बी जवाब दिए हैं। चलिए बहुत अच्छे। निम्नलिखित में से विकारी शब्द कौन सा है बताएं, विकारी शब्द कौन सा है? तो ये लड़का आपका विकारी शब्द है, ठीक है ना। चलिए यहाँ पे मुहावरे का चयन करना है। कागज के घोड़े दौड़ाना का अर्थ क्या होगा? कागज के घोड़े दौड़ाना का, तो कागज के घोड़े दौड़ाना का जो अर्थ होता है लंबी लिखा पढ़ी करना होता है, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। बालू की भीत का अर्थ क्या होता है? बालू की भीत का अर्थ क्या होता है? शीघ्र नष्ट हो जाने वाली वस्तु होती है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। यहाँ पे दिए गए वाक्यों में रेखांकित शब्दों की शुद्ध वर्तनी के लिए उचित विकल्प चुनिए। जैसे ज्ञानेंद्रिय का शुद्ध रूप कौन सा है? ये जो ज्ञानेंद्रिय है इसका शुद्ध रूप क्या हो जाएगा?
ये वाला आपका बिल्कुल सही शब्द हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। चंद्र ज्योत्सना से सारा उपवन दुग्ध धवल प्रतीत होता था, इसका जो है ज्योत्सना वाला को देखना है आपको। ज्योत्सना का शुद्ध शब्द कौन सा ये आपको बताना है। 90 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, फटाफट आंसर करें। ये वाला शुद्ध है, ये वाला, ये वाला कौन सा शुद्ध है? ये वाला आपका शुद्ध है, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। गौरव का विलोम क्या शब्द क्या हो जाएगा? गौरव का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? गौरव का जो है विलोम शब्द क्या हो जाएगा? लाघव हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ गया है, सभी लोग इसका आंसर करेंगे। अनभिज्ञ का विलोम क्या होगा? अनभिज्ञ का बताएंगे, अनभिज्ञ का विलोम क्या होगा? अभिज्ञ हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द बादल का पर्यायवाची है? इसमें बताइए बादल का पर्यायवाची कौन सा है? तो नीरद इसमें बादल का पर्यायवाची है। 93 का ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। इंद्रियों को जीतने वाले के लिए शब्द क्या होगा? इंद्रियों को जीतने वाले के लिए शब्द क्या होगा? तो इंद्रियों को जीतने वाले के लिए एक जो शब्द होगा नोट कर लेना, जितेंद्रिय हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए नीचे दिए गए विकल्पों में से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। आम्र, आम्र का तद्भव होता है आम, क्या होता है? आम होता है, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। नीचे दिए गए विकल्प में से तद्भव शब्द का चयन कीजिए। इसमें मोह आपका जो है तद्भव शब्द है, ठीक है। इसमें सूर्य का पर्यायवाची नहीं है कौन सा एक, तो बताइए इसमें। देखिए सूर्य के पर्यायवाची इसमें दिनकर है, रवि है, अंशुमाली है, यामिनी नहीं है, ये रात्रि का पर्यायवाची है, ठीक है। चलिए डी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जिसे जीता ना जा सके उसके लिए शब्द क्या होगा बताइए? जिसे जीता ना जा सके उसके लिए शब्द क्या होगा? फटाफट आंसर करें। जिसे जीता ना जा सके उसके लिए शब्द क्या होगा? तो जिसे जीता ना जा सके उसके लिए शब्द क्या होता है? अजेय होता है। क्या होता है? अजेय होता है, ठीक है ना। चलिए बहुत अच्छे। उन्मूलन का विलोम क्या होगा? उन्मूलन का फटाफट आंसर करें। उन्मूलन का विलोम क्या हो जाएगा? रोपण हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए पुष्प का पर्यायवाची क्या है? पुष्प का पर्यायवाची तो पुष्प का पर्यायवाची इसमें देखिए है आपका फूल, ठीक है। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की हिंदी की क्लास। कैसी लगी क्लास कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक जरूर देना और ऐसी क्लास देखने के लिए Education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें। जो भी UP B.Ed entrance exam की अपडेट रहेगी वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से ही देखने को मिलेगी। बीएड से रिलेटेड या टेट सी टेट से रिलेटेड कुछ भी डाउट्स है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। मिलते हैं अगली वीडियो पे। Thank you so much, thanks for watching. Video पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और एक छोटा सा फीडबैक जरूर लिखना आज की क्लास के बारे में, और सुबह वाली क्लास जाके ज़रूर देख लेना आप लोग। Thank you so much, thanks for watching.